हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी Uttarakhand B S Negi MCQ series का ट्वेल्थ पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कल्याण चंद चतुर्थ का सेनापति था शिवदेव जोशी। कुमाऊं का कौटिल्य नाम से प्रसिद्ध है शिवदेव जोशी। शिवदेव जोशी को कहा जाता है ए व बी दोनों, कुमाऊं का बैरम खां व कुमाऊं का शिवाजी। कल्याण चंद ने किसे बख्शी की उपाधि दी थी? शिवदेव जोशी को। दीपचंद कुमाऊं का शासक कब बना था? 1748 ईस्वी में। बगवाली पोखर का युद्ध किन दो शासकों के मध्य हुआ? ललित शाह एवं मोहन चंद के मध्य। प्रद्युमन शाह को कुमाऊं की गद्दी पर किसने बैठाया था? ललित शाह ने। प्रद्युमन शाह ने कुमाऊं पर कब तक शासन किया था? सत्रह सौ उनासी ईस्वी से सत्रह सौ छियासी ईस्वी तक। किस चंद शासक को मिट्टी का महादेव कहा जाता है? शिव चंद को। अंतिम चंद शासक कौन था? महेंद्र चंद। सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में हवालबाग युद्ध में कौन सा चंद शासक मारा गया? महेंद्र चंद। गोरखों ने अल्मोड़ा पर किस वर्ष अधिकार किया था? एक फरवरी सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में। कुमाऊं राजनीति का अलरवारिक किसे कहा जाता है? हर्षदेव जोशी को। निम्न में से किसने हर्षदेव जोशी को कुमाऊं का अलरवारिक कहा? ए व बी दोनों, कैप्टन हेयर्सी व डब्ल्यू फ्रेजर ने। कुमाऊं का हिल जात्रा उत्सव किस देश की देन है? नेपाल की। नेपाली भाषा नेवारी एवं खसकुरी का प्रभाव दिखाई देता है कुमाऊनी भाषा में। प्रसिद्ध फकीर गोपीचंद कहाँ के रहने वाले थे? नेपाल के। चंद राजाओं के सेनापति को क्या कहा जाता था? बख्शी। श्री राजधिराज महाराजा धीराज किन शासकों की उपाधि थी? चंद शासकों की। चंदों की द्वितीय राजधानी अल्मोड़ा किस नदी के तट पर थी? कोसी नदी के तट पर। किस वंश के राजकुमार अपने नाम से पहले कुंवर व गोसाई लगाते थे? चंद वंश के राजकुमार। नदी पुलों पर लगने वाला कर कौन सा है? ए व बी दोनों, जिवलिया व सांगा कर।
सुमेलित कीजिए। ऑप्शन देखते हैं। कटक सेना के लिए लिया जाने वाला कर था, नियोवली न्याय पाने के लिए दे कर था, मांगा युद्ध के समय लिया जाने वाला कर था और भागकर घराटों पर लगने वाला कर था। तो इसका आंसर होगा तीन चार एक दो। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। राजा के नर्तकों एवं नर्तकियों के लिए लिया जाने वाला कर था बजनिया। निम्न में खायकर के रूप में लिया जाता था ए व बी दोनों, अनाज व नकदी। चंद शासकों द्वारा किसी व्यक्ति को बहादुरी के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार था जमीन। चंद शासकों के समय कैनी कौन थे? भूदास। गल्ला छाड़ा भू राजस्व अनाज का कितना भाग होता था? छठवां भाग। निम्न में भूमि माप की इकाई थी उपर्युक्त सभी, न्याली, जीवला, अधाली, मसा। चंद राजाओं के समय करों के नाम थे ए व बी दोनों, छत्तीस रकम व बत्तीस कलम। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? ऑप्शन देखते हैं। बेकर अनाज के रूप में दे कर था, यह सुमेलित है। बाजदार महाजनों को दे कर था, यह भी सुमेलित है। सिरती कर नगद कर था, यह भी सुमेलित है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, उपर्युक्त सभी युग्म सुमेलित है। विष्णु प्रीति या गूंट भूमि दान की जाती थी मंदिरों को। चंद शासकों के समय कुख्यात कारागार था सिराकोट, जो कि पिथौरागढ़ जनपद में था। चंद शासक का अवनति काल कब से प्रारंभ हुआ था? 1720 ईस्वी से। चंद एवं मुगल के संबंधों का वर्णन किस पुस्तक में मिलता है? बी व सी दोनों, शाहनामा व जागीर नामा में। अल्मोड़ा जनपद में घर घर पूजे जाने वाले देवता हैं गंगनाथ देवता। किंगडम ऑफ नेपाल पुस्तक के लेखक हैं हैमिल्टन। किस चंद शासक ने जीवला एवं सिरती नामक कर लगाए थे? लक्ष्मी चंद ने। पंचपीड़िया वर्ग के अंतर्गत आते थे ए व बी दोनों, चार चौथानी छह छरिया ब्राह्मण। उत्तराखंड में स्थित प्रमुख किले कौन से हैं? लाल मंडी किला फोर्ट मोरा अल्मोड़ा पलटन बाजार में, नेतड़ा किला अल्मोड़ा में, खलुंगा किला देहरादून में, सिरमोही किला लोहाघाट चंपावत में। इसका आंसर होगा तीन चार दो एक। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा।
निम्न में दिए गए युग्मों में कौन एक युग्म सही नहीं है? ऑप्शन देखते हैं। खगमरा किला अल्मोड़ा जनपद में, यह युग्म सही है। बाणासुर मारकोट का किला चंपावत में, यह युग्म भी सही है। गोला चौड़ चंपावत, यह युग्म भी सही है। राजबुंगा किला अल्मोड़ा, यह युग्म सही नहीं है। राजबुंगा का किला चंपावत जनपद में, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अल्मोड़ा स्थित मल्ला महल किले का निर्माण करवाया था रुद्र चंद ने। कल्याण चंद द्वारा लाल मंडी किला बनवाया गया था पंद्रह ईस्वी में। निम्न में असंगत कथन का चयन करें। ऑप्शन देखते हैं। साहू या सावली लेखक को दे करता, यह संगत कथन है। कुकरियालो राजा के कुत्तों को दे करता, यह भी संगत कथन है। बाजदार महाजन को दे करता, यह भी संगत कथन है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई भी असंगत कथन नहीं है। भाबर एवं भोटिया व्यापारियों से वसूला जाने वाला कर था सिरती कर, जो कि नगद कर था। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।